दुश्मनों की काप जाएगी रूप आस्मान से इसकी गूँच से थर-थर कापेंगे देश के दुश्मन जल्द भारती सेना में शायमिल हो रहा है अपाचे अटैक हेलिकॉप्टर जी हाँ बहुत इंतजार के बाद आकरकार वो दिन आहीं गया जब देश की बहु प्रतिक्षित अपाचे अटैक हेलिकॉप्टर को अधिकारिक तोर पर भारती वायू सेना को सौपा जाएगा अपाचे हेलिकॉप्टर की पहली खेब 3 सितंबर को पठान कोट एयर बेस पर भारती वायू सेना का हिस्सा बन जाएगी जाईर है इस हेलिकॉप्टर के भारती वायू सेना में शाविल हो जाने से हमारी सेना दुश्मनों को उसके खर में खुसकर मारने में सक्षम हो जाएगी 3 सितंबर को शीर्स आई एफ और अन्य अधिकारियों की मौझूदगी में राक्षा मंत्रे राजनात सिंग सबसे ताकतवर हेलिकॉप्टर अपाचे को भारती वायू सेना को समर्पित करेंगे आपको बता दे कि अपाचे अटैक हेलिकॉप्टर को दुनिया की सबसे खतरनाक हेलिकॉप्टर माना जाता है जैसका निर्मान अमेरिकी कमपनी बोईंग करती है भारती वायू सेना इस हेलिकॉप्टर को बोईंग से खरीद रही है इस एडवांस अपाचे हेलिकॉप्टर को भारत में खरीदने की डील साल 2015 में की थी भारत में कुल 22 हेलिकॉप्टरों को खरीदने की डील की थी ये एडवांस अपाचे अटायक हेलिकॉप्टर भारतिय सेना में अब तक उप्योग किये जा रहे तीन दशक पुराने MI-35 हेलिकॉप्टर की जगह लेंगे अपाचे हलिकॉप्टर एक टू सीटर हलिकॉप्टर है जिसमें हलिफायर और स्ट्रिंगर मिसाइले लगी है 365 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकने में सक्षम इस हलिकॉप्टर में 30 मिलिमीटर की दो गल लगी हुई है और साथ ही इसमें लगे है सेंसर जिसकी वज़ा से ये रात में भी ऑपरेशन को अंजाम दे सकता है भारत चौद्वा देश होगा जो अपाचे हलिकॉप्टर का उप्योग करेगा अपाचे के आजाने से वायुसेना की ताकत पे इजाफा होगा आपको बताते चले कि इसी साल फर्वरी में भारती वायुसेना के बेडे में अमेरिका से खरीदे गए चेनकू हेलिकॉप्टर की पहली खेप को शामिल किया जा चुका है ब्यूरा रिपोर्ट भारत तक